हेलो एवरीवन, नमस्कार। कोल इंडिया लिमिटेड की नई भर्ती आ चुकी है। कोल इंडिया लिमिटेड में कौन से कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे दोस्तों, बात करेंगे अगर टोटल पदों की तो 560 पदों के लिए vacancy निकल के आ चुकी है। नोटिफिकेशन आउट कर दिया गया है दोस्तों। बहुत ही बम्पर भर्ती है, जिसमें अच्छी खासी आपको सैलरी मिलने वाली है दोस्तों। कौन से कैंडिडेट इसमें आवेदन कर पाएंगे, क्वालिफिकेशन क्या रहेगी, तो अंतिम तिथि यहाँ पे 13 अक्टूबर 2023 तक आप आवेदन कर पाएंगे दोस्तों। उम्र 18 से 30 वर्ष के कैंडिडेट इसमें आवेदन कर पाएंगे। संपूर्ण जानकारी हम जानेंगे, ए टू जेड आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगा। कोल इंडिया लिमिटेड की नई भर्ती में आपको अप्लाई करना कैसे और एग्जाम पैटर्न के साथ आपको क्वालिफाई करना कैसे दोस्तों। नमस्कार दोस्तों, हेलो दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ आप लोग काफ़ी अच्छे और बेहतर होंगे दोस्तों। तो फटाफट वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार विजिट करना है, चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन को प्रेस कर लें दोस्तों। हेलो दोस्तों, मैं हूं संजीव संजीव, आप देख रहे हैं Sanjeev talk jobs information. दोस्तों बात करते हैं कोल इंडिया लिमिटेड recruitment 2023 की। इसमें जो है मैनेजमेंट ट्रेनिंग में जारी किया गया नोटिफिकेशन 560 पदों के लिए दोस्तों। आवेदन शुरू हो चुके हैं कब से और 13 अक्टूबर लास्ट डेट रहेगा दोस्तों, तो अप्लाई जरूर कीजिएगा इस vacancy. दोस्तों कोल इंडिया लिमिटेड में कौन से कैंडिडेट कर सकते हैं अप्लाई, 560 पदों की vacancy है। ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी हो चुका है और इसमें देख सकते हैं कब से आप आवेदन कर पाएंगे। तो इसकी जो समय सीमा बहुत ही कम है, आप जल्द से जल्द इसके आवेदन फॉर्म फिलअप हो चुके हैं, यानी कि 13 सितंबर 2023 से लेके 12 अक्टूबर 2023 तक आप कोल इंडिया लिमिटेड vacancy में अप्लाई कर पाएंगे। अप्लाई करने का जो प्रोसीजर रहेगा दोस्तों क्या रहेगा, एज कितना मांगा जा रहा है, इसमें एजुकेशन कितना लग रहा है और आवेदन शुल्क कितना लग रहा है दोस्तों, तो ये सारे पॉइंट की डिस्कस करेंगे हम इस वीडियो में। वीडियो लास्ट तक देखना जिससे आपको कोल इंडिया इन्फॉर्मेशन की पूरी इन्फॉर्मेशन आप तक मिल सके कोल इंडिया लिमिटेड recruitment 2023 की दोस्तों। ठीक है, चलिए बात करते हैं नोटिफिकेशन की। हम भी यहाँ पे बात करेंगे, पहले हम कुछ इन्फॉर्मेशन की बात कर लेते हैं जिससे आपको अप्लाई करने में आसानी हो सके। ठीक है, सबसे पहले हम vacancy डिटेल को यहाँ पे देखेंगे तो देख सकते हैं माइनिंग इंजीनियरिंग की पोस्टें यहाँ पे तीन सौ इक्यावन हैं, इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए क्या क्वालिफिकेशन होगी दोस्तों पूरी हम बताएंगे इन्फॉर्मेशन। ठीक है, सिविल इंजीनियरिंग की एक सौ बहत्तर पोस्टें हैं और जियोलॉजी की यहाँ पे देख सकते हैं सैंतीस पोस्टें हैं, इसमें कैंडिडेट अप्लाई करेंगे। ठीक है, तो टोटल 560 पदों की vacancy है। ठीक है, एज की लिमिट की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे अधिक से अधिक यानी कि 18 से 30 वर्ष के कैंडिडेट इसमें आवेदन कर सकते हैं। अगर आप एस सी एस टी जैसे वर्ग के कैंडिडेट हैं, आप एज में भी छूट लेना चाहते हैं तो आपको 5 साल छूट मिलेगा। ठीक है, और अगर आप एस सी एस टी नहीं यानी कि O B C E W S general का कैटेगरी के हैं तो आपको 3 साल यहाँ पे छूट मिलेगा। ठीक है, एज में छूट मिलेगा। ठीक है, यहाँ पे बात करते हैं एप्लीकेशन फ़ीस की, तो एप्लीकेशन फ़ीस कितना लगेगा, यानी कि सामान्य ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के कैंडिडेट अगर आप आवेदन कर रहे हैं तो ग्यारह सौ अस्सी रुपये आपको आवेदन शुल्क पे करना पड़ेगा ऑनलाइन फॉर्म फिलअप करते समय, ठीक है। सरकार द्वारा एस सी एस टी और एक्स सर्विसमैन के लिए किसी भी प्रकार का शुल्क यहाँ पे निर्धारित अभी नहीं किया गया है और ना ही यहाँ पे आपको S C S T candidate के लिए और एक्स सर्विसमैन के लिए कोई भी यहाँ पे पेमेंट करना पड़ेगा, ठीक है। जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए ग्यारह सौ अस्सी रुपये पेमेंट रहेगा और S C S T ex serviceman के लिए यानी कि जीरो शुल्क पे आप आवेदन कर पाएंगे। तो S C S T ex serviceman के लिए बहुत ही बड़ी अपॉर्चुनिटी है, बहुत बड़ा बेनिफिट है। यहाँ पे फीस आपको ग्यारह सौ अस्सी रुपये पे आपको जीरो शुल्क पे आप आवेदन कर पाएंगे, ठीक है। पेमेंट आपको ऑनलाइन करना पड़ेगा। क्वालिफिकेशन की बात करते हैं दोस्तों, बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट है क्वालिफिकेशन का इन वैकेंसियों में, थ्री टाइप की वैकेंसी में अप्लाई करने का, ठीक है। हम उसका नोटिफिकेशन में देखेंगे अभी, ठीक है। बात करते हैं how to apply Coal India Limited recruitment 2023 के लिए। तो दोस्तों इसका जो है ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा और ऑफिशियल नोटिफिकेशन का भी आपको लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, जिससे आप अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। चलिए आप बात करते हैं, हम नोटिफिकेशन देख सकते हैं, notification Coal India Limited vacancy 2023 का यहाँ पे आउट कर दिया गया है, ठीक है। तो कौन कौन से मैंने ऑलरेडी बताया है दोस्तों, ये जो यहाँ पे vacancy है वो थ्री टाइप की vacancy है, ऑलरेडी मैंने बता दिया है किन किन vacancy में कितना vacancy है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं इसमें माइनिंग की और सिविल जियोलॉजी की टोटल vacancy यहाँ पे देख सकते हैं पाँच सौ साठ है और मैंने यहाँ पे ऑलरेडी भी बता रखा है कि माइनिंग में कितनी तीन सौ इक्यावन है, सिविल में एक सौ बहत्तर है, जियोलॉजी में थर्टी सेवन यहाँ पे है, ठीक है। इंपॉर्टेंट डेट की बात कर लेते हैं तो तेरह सितंबर से स्टार्ट हो रहे फॉर्म दस बजे से स्टार्ट कर दे हो चुके हैं और यहाँ पे बारह अक्टूबर और छः पी एम तक यहाँ पे आप फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। यहाँ पे देखते हैं vacancy के लिए क्वालिफिकेशन। दोस्तों मैंने ऑलरेडी पहले बताया आपको क्वालिफिकेशन क्या लगेगा, तो चलिए मैं आपको बता दे रहा हूँ। माइनिंग vacancy में अप्लाई कर रहे हैं तो, तो आपका degree in mining engineering with a minimum of sixty percent के साथ होना चाहिए, यानी कि आपने अगर इंजीनियरिंग कर रखा है और आपका क्वालिफिकेशन कंप्लीट है साठ परसेंट के साथ तो माइनिंग vacancy में अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। इसी प्रकार से सिविल vacancy की डिग्री की बात करते हैं तो degree in civil engineering with minimum of sixty percentage, तो सिविल vacancy के लिए अप्लाई करेंगे तो उसके लिए भी आपको सिविल इंजीनियरिंग की आपके पास डिग्री होना चाहिए, वो भी साठ परसेंट के साथ, ठीक है। बात करते हैं जियोलॉजी, इसमें आपका M S C, M tech geology या applied geology, graphics, applied graphics with minimum साठ परसेंट के साथ आपका ये क्वालिफिकेशन होना चाहिए जियोलॉजी vacancy के लिए दोस्तों। तो ऑलरेडी मैंने क्वालिफिकेशन आपको अच्छी तरह समझा दिया दोस्तों, किस vacancy के लिए क्या क्वालिफिकेशन है दोस्तों, ठीक है।
इसी प्रकार से यहाँ पे क्वालिफिकेशन और सिविल इंजीनियर की मैंने ऑलरेडी बता रखा है, कितना पोस्ट है मैंने ऑलरेडी वो भी बता दिया। यहाँ पे कास्ट वाइज कास्ट वाइज यहाँ पे देख सकते हैं वैकेंसियाँ। ऑलरेडी नोटिफिकेशन को आप डाउनलोड कीजिएगा और आप कास्ट बाई कास्ट बाई भी देख सकते हैं वैकेंसियाँ कितनी हैं, ठीक है। सिलेक्शन प्रोसीजर क्या रहेगा तो यहाँ पे देख सकते हैं सिलेक्शन प्रोसीजर। बाकी एप्लीकेशन फ़ीस मैंने ऑलरेडी बता रखा है, किसमें कितना एज में छूट मिलेगा वो भी मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया है। यही नोटिफिकेशन है, बाकी चीज़ें आप खुद देख सकते हैं, ठीक है। सर्विसमैन बॉन्ड आपको थ्री लाख यहाँ पे बॉन्ड मिलेगा आपका जब सर्विस जो हो वो ख़त्म होगा। मेडिकल एग्जामिनेशन अदर डिटेल यहाँ पे भी दे सकते हैं। और चीज़ों को अगर देखना चाहते हैं तो नोटिफिकेशन यहाँ पे कुछ इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं अप्लाई करने के लिए, तो वो चीज़ों को आपको देख लेना, ठीक है। तो ऑलरेडी नोटिफिकेशन को ऑलरेडी मैंने ख़त्म कर दिया दोस्तों, सारा नोटिफिकेशन आपके सामने क्लियर हो चुका है coal india vacancy के लिए। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर कीजिएगा दोस्तों के साथ। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें, जिससे आपको इसी प्रकार से हर वीडियो गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंच सके। उम्मीद करता हूं तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।